बिनेश वगाट इंडियन रेस्लर ने केस किया था CES को अप्रोच किया था कि जो मिर को डिस्क्वालिफाई किया गया है वो नहीं किया जाना चाहिए था अगर आप डिस्क्वालिफाई करते भी है तो आप एट लीस्ट मुझे सिल्वर मेडल दीजिए अब इस केस पर एक अ आपडेट्स आई हुई है कि जो अर्गिमेंट्स वहां पर दिये जाएंगे विनेश के पक्ष में उसके डीटर्स एक्स्क्लूजिव आई है इसमें पहले चीज़ तो यह कही जाएगी कि हमने कोई फ्रॉड नहीं करा दूसरी चीज़ रहेगी इसमें कि जो वेट गें था तो बॉडी का नेचुरल प्रोसेस था उसके जरीए वेट बढ़ा और फिर उसको हम कंट्रोल नहीं कर पाया उसके बाद यह भी रहेगा कि यह फंडमेंटल राइट है भाई कि अपनी बॉडी की रक्षा करना हर किसी का है उसकी लुक आफ्टर करना तो एक एथलीट का भी उनका फंडमेंटल राइट है कि अपनी बॉडी को का ध्यान रख्यों न्यूट्रेंट्स की जरूरत हो रिकवरी के लिए वह लिए जाए तो यह चार मुख्य जो आर्गुमेंट्स है वह पेश किया जाएंगों इनके आधार पर फिर यूव्व भी अपना जवाब देगा करना होगा अगर इनके फैसला आता है की तरफ से विनेश को तो विनेश को अभी के लिए एक सिल्वर मेडल मिल जाएगा लेकिन मेडल कितनी देर तक इनके पास रहेगा इसकी कोई गरंटी नहीं क्योंकि आई ओए या यूव्व अगर उस पर चाहें तो आगे की आगे फि कहा कि अपनी बॉड़ी की केर करना फंडामेंटल राइट है बात बिल्कुल ठीक है कि आप कुछ खाएंगे पेंगे आपको अगले बाउट के लिए तरह लोना पड़ेगा लेकिन इन बिट्वीन यह तो सभी के लिए रूल्स होते है ना कि आपको नेक्स डेवी क्योंकि के बाद से ऐसा हो गया है कि दो दिन का टूर्नमेंट हो गया है आप सेमी फाइनल तक एक दिन लड़ते हैं और दूसरे दिन आपका फाइनल माच होता है ताकि आपकी बॉड़ी को भी रिकवरी का टाइम वले साक्षी का जो पूरा टूर्नमेंट हुआ था जब उन्होंने का टूर्नमेंट है और यह दो साल से मतलब डोनों ओलम्पिक से यह रहा है कि आपको दोनों दिन ही उतनी वेट क्याटिग्री में आना ही है तो यह तो सब को पता है आपको जो नियम है हमको भी पताते सब को पताते सब के लिनियम बराबर होते है ऐसा नहीं हो कि पहली बड भी करी थी कि यह फाइनल में हमको खेलने का मौका दीजिए हमको दुबारा वजन करिया हमारा तो वह तुरण नकार दी गई उसको एक्सेप्ट ही नहीं किया कि यह संभव नहीं है लेकिन दूसरी जो हमारी अपील थी कि सारा आर्गुमेंट इसी चीज़ का दिया जा रहा है कि हमको आप एक सिल्वर मिडल दीजिए क्योंकि हम फाइनल तक पहुंचे थे लेकिन मैं यह चीज़ में समझ पा रहे हो कि जो नियम पहले से चलते हुए आ रही है तो क्या वह चेंज हो जाएंगे मिनेश के केस में पहल तो में पिछले सारे रिजल्ट्स नेलन वाइड हो रहे हैं लेकिन बीते कुछ मैच पहले की टूर्मेंट्स में जो रूल तो यही कहता है ना कि आपका वह नहीं माना जाएगा आप डिस्क्वालिफाइब हो जाओगे रूल के हिसाब से जब फर्स डे से यह बात चल रही ह रही है कि डिस्क्वालिफाइब कि यह रूल है तो इस चीज का काउंटर अटाक मतलब किस तरीके से पेशगे जा सकते हैं इस पर हमको कंटर करना है हमगी जीत सकते हैं जहां सब्सक्राइब हो पूरी जो दलील है वह सिर्फ है कि हैंग फाइनल तक गहे थे आपके सारी नि लेकिन इन नियमों के तैयत अभी तक फाइनल्स में जाके मेरी याददास्त में कोई डिस्क्वालिफाइन नहीं हुआ था आप राउंड आप 16 में हो गए 8 में हो गए सेमी में भी हो गए तब तक मेडल कनफर्म नहीं है न यहां बात है कि हमारा मेडल कनफर्म हो चुका था उसके बाद हमको जो रिकवरी का टाइम मिला हम नहीं रिकवर कर पाए और हम डिस्क्वालिफाई कर गए तो उसके बाद कर जो हुआ हो लेकिन उससे पहले तो हम नियमों के आधार पर गए थी ना फाइनल तक तो उसका हम मांग रहे है अपना सिल्वर मिडल पॉसिबल है ने की मांट मैं तो चाहूंगा कि फॉसिबल हो? तैम जूज के यह पॉसिबल हो ऐसा हो कि विनेश को में बयका'MD impllaughs की आधास में बिक यह बखी इसका हुआ हो मैं पहले कभ गए? होता उस टाइम बाहर हो जाना और जब आपका मेडल कन्फर्म होता है कि एट लीस्ट गोल्ड नहीं तो सिल्वर तो आप लेके ही आओ गया और सिल्वर से भी आप हिस्ट्री क्रियेट कर रहे हैं बिल्कुल हमने देखा रवीद आहिया का इमने पिछली ओलम्पिक्स में हो जाए तो यह नई चीज है और इस नई चीज को दुबारा ना देखना पड़े इसकी यह लड़ाई है कि अगर इसमें कोई फैसला बनता है तो यह आगे के लिए नजीर बन सकता कि वहां पर विनेश का जो केस हुआ तो उसमें यह फैसला आया था अगर डिनाई हो जाता तो इस चीज की भी एक दलील दी जाएगी कि हमने वही चीजे खाई जो कम हो सकती थी हमने मलदब ऐसा थोड़ी है कि महां बैट के पिज़ा पाटी करने लगे थे हमने फ्लूइड लिए दो दो थेश्व एमेल फ्रूट्स लिए थे फ्लूइड फ्लूइड लिए थे थे और 700 ग्राम की स्नैक्स थे जिससे पूरे दिन के जो इवेंट से उसके दोरान हमारी एनरजी डिप ना हो क्योंकि जाहिर से बात हम लड़ रहे है क्योंकि हमको जीतना है तो हम बल हमने बस इतना ही लिया था वह जो इंटेक था हमारा उसके बाद अब यह भी हो सकता है नही कुछ ग्राम आपका बड़े आता है तो अब इसको तो नहीं कार सकते ना 100 ग्राम की बात थी अब खैट जो हुआ वह हुआ अप सी एस का फैसला किया आता है यह बड़ा इंपॉर्टेंट है और आपको जैसे हमने बताया कि यह फैसला पारस ओल्मिक्स खातम होने से पहले जाएगा यह देखना होगा कि अपील सुनी जा सुनी जो चीज है नेचुरल वेट में आप खेलते हैं उसमें कोई बुराई नहीं है लेकिन अब हम पीछे जाके इसको नहीं चेंज कर सकते हैं हमाई लडाई है जो यह हो गया इसको कैसे सही किया जाए क्योंकि हमने पूरी कोईश कि ऐसा नहीं कि विनेश बाउट के बाद सो गई करें अपनी और वहां से जो भी फैसला है उसको सविकार के आगे बढ़े अगर फैसला पक्ष में तो ठीक है उपक्ष में अगर आ गया तो निश्चत वर पर जैसे कि हम लगातार कह रहे हैं कि यह फाइट इतनी आसानी से खत्म नहीं होगी इस पर भी और भी अपील होंग कर्या पक्राइट